दोस्तों, कल मैंने वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने एक कंपोनेंट के बारे में बताया था जो कि बिल्कुल रेजिस्टेंस की तरह दिखता है, जिसे हम इंडक्टर कॉइल कहते हैं या फिर कॉइल हम कहते हैं। अब यहाँ पर उस वीडियो में बहुत सारी कमेंट आई थी कि सर इसके बारे में डिटेल से बताओ ये क्या चीज़ है और कैसे वर्क करती है। यहाँ आज आपको इस वीडियो में डिटेल से बताऊंगा कि इंडक्टर क्या है, यह सर्किट में कैसे लगता है और उसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी मैं देने की कोशिश करूँगा। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और शेयर ज़रूर करना ताकि और लोगों को भी सीखने के लिए मिल सके। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर बहुत सारे कॉइल हमें देखने को मिलते हैं सर्किट में, एस एम पी एस में। कॉइल को दूसरी भाषा में आप इंडक्टर कॉइल भी कह सकते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले उसकी पहचान बता देता हूँ, फिर आपको एक डिटेल से बताऊंगा कि कॉइल किस तरह वर्क करता है, कैसे बनता है। चलिए, सबसे पहले बहुत सारे सर्किट मेरे पास हैं जिनमें आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो एस एम पी एस है इसमें कॉइल कुछ इस तरीके का दिखता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके का दिखता है। और दूसरा यहाँ पर ड्रम कॉइल ये आप देख सकते हैं ये वाली। अब यहाँ पर इसमें आप देख सकते हैं ये कॉइल है, ये वाली, ये फ्रिक्वेंसी के लिए यहाँ पर यूज की गई, इसके अंदर भी कॉइल यूज होती है। और यहाँ पर जो एस एम डी कॉइल की बात करें तो इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलती है। यहाँ पर रेजिस्टेंस के ऊपर नंबर मेंशन रहता है, ये ब्लैक कलर की होती है, लेकिन कॉइल के ऊपर कोई भी नंबर मेंशन नहीं, नहीं रहता। थोड़ी खुरदुरी आपको देखने को मिलेगी, इसके ऊपर कोई भी नंबर मेंशन नहीं रहता। और यह पूरी अगर आप इसको मल्टीमीटर से चेक करेंगे तो यहाँ पर पूरा कंटिन्यूटी है देगा। अब यहाँ पर अगर कॉइल की बात करूँ तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से भी आपको कॉइल देखने के लिए मिलती है। यहाँ पर देखिए किसी धातु के चारों तरफ एक तांबे की वायर लपेट रखी है तो इसे हम कॉइल कहते हैं, इसे भी हम कॉइल कहते हैं, बिल्कुल वही है। अलग अलग शेप में मैं आपको दिखा रहा हूँ, फिर आपको डिटेल से बताऊंगा। अब एलईडी बल्ब के सर्किट में आप देख सकते हैं ये यहाँ पर ये कॉइल का use kyu kiya jata hai, ये ड्रम कॉइल है। कॉइल को हम जो पीसीबी में हम कोडिंग से जानते हैं, एल नाम से जानते हैं। जहाँ भी कॉइल लगी वहाँ पर पीसीबी में एल करके लिखा होगा। जैसे कि हर किसी कंपोनेंट की कोडिंग रहती है, कैपेसिटर की सी, रेजिस्टेंस की आर, ट्रांसफार्मर की टी, तो वैसे ही कॉइल की आप एल करके देखते हैं। और यहाँ पर अगर हम ट्रांसफार्मर में, यहाँ पर एक चीज़ और है, ट्रांसफार्मर भी कॉइल का ही एक रूप है, उसमें भी मैग्नेटिक फील्ड तैयार होता है, वो सब होता है। आपको फिर अभी वीडियो में डिटेल से आपको जानने के लिए मिलेगा, बस वीडियो में बने रहिएगा। और ये भी कॉइल का ही एक रूप है, इस तरीके से भी आपको कॉइल को आप पहचान सकते हैं। ये वाली जो है ये कॉइल है, ये कॉइल है, ये कॉइल है आपकी। और बहुत सारी तरीके की कॉइल होती हैं, अभी मेरे को और भी मिलेंगी तो आपको दिखाते रहूँगा। और कुछ कॉइल आपको और दिखाता हूँ। ये वाली कॉइल जो कि आपको स्पीकर्स पे देखने के लिए मिलती है, और ये वाली एक कॉइल है जो आप देख सकते हैं बेसिकली आपको रेजिस्टेंस के फॉर्म पे मिलती है। और भी कॉइल्स हैं, अगर वो आते रहेंगे तो आपको दिखाते रहूँगा। अब हम कॉइल को डिटेल से जानेंगे। सबसे पहले कॉइल किसे कहते हैं ये बता देता हूँ। जब किसी वायर को कुंडली के रूप में हम लपेट देते हैं, जब कोई भी वायर को हम कुंडली के रूप में लपेट देते हैं तो उसे हम coil कहते हैं। यहाँ पर इसको मैं एक वायर को, सिंपल वायर, तांबे की तार है, इसको मैं कुंडली के रूप में लपेट रहा हूँ, तो अब ये बिल्कुल coil यहाँ पर बनकर तैयार हो चुकी है, बिल्कुल यही। अब यहाँ पर देखिएगा, ये इस तरीके की coil कुछ बनती है। अब यहाँ पर देखिए दो चीज़ आती हैं, एक सिंपल वायर है और एक यहाँ पर कुंडली के रूप में इसको लपेट लिया है, अब वो वाली वायर है। अब आप कहेंगे एक सिंपल वायर और इसमें क्या डिफरेंस है, बात तो एक ही है, वायर तो वही है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के मन में अलग अलग क्वेश्चंस रहते हैं। सबसे पहले आपको बता दूं, जो हमारे घर पे इलेक्ट्रिसिटी आती है उसमें मैग्नेटिक फील्ड होता है, यानी कि जो हमारे घर पे इलेक्ट्रिसिटी आती है उसमें चुंबकीय प्रभाव होता है। एक सिंपल तरीके से और समझाने की कोशिश करूंगा, पूरा डिटेल में समझाऊंगा। देखिए इसको कुंडली को मैंने साइड पर रख दिया है और यहाँ पर एक वायर को मैं ले लूँगा। इस चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। ये वायर है, अब यहाँ से देखिए, यहाँ से करंट फ्लो करता है। देखिए coil को हम सीरीज में यूज करते हैं, ये आप कंफर्म एक जगह पे नोट भी कर सकते हैं। coil को हम सीरीज में यूज कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोग coil को लेके थोड़ा सा कंफ्यूजन में होंगे, तो coil को हमेशा सीरीज में यूज किया जाता है। देखिए यहाँ से मान लीजिए यहाँ से हमारा करंट फ्लो कर रहा है। अब यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी में मैग्नेटिक फील्ड होता है, मैंने आपको पहले क्लियर कर दिया है। अब यहाँ से करंट फ्लो कर रहा है तो इलेक्ट्रिक जो मैग्नेटिक फील्ड है वो सिंपली यहाँ पर फ्लो करेंगे। अब वहीं पे देखिए, वहीं पे हम किसी तार को ऐसे कुंडली के रूप में लपेट लेते हैं। देखिए कुंडली के रूप में लपेट लेते हैं तो यहाँ पर जो जो मैग्नेटिक फील्ड है बिल्कुल घूमते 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 जाएगा। तो अब क्या होगा, देखिए इस चीज़ को गौर से समझने की कोशिश है। मेरे पास यहाँ पर कोई एनिमेशन वगैरह कुछ नहीं है, इसलिए मैं आपको इस तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ और मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ जाए। अब यहाँ पर देखिए सिंपल वायर में तो जो मैग्नेटिक फील्ड होगा बिल्कुल करंट आगे को बढ़ेगा, लेकिन यहाँ पर कुंडली के रूप में घूमते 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 जब तक उस सिरे में पहुँचेगा तब तक कण एक दूसरे से, यहाँ पर देखिए जो मैग्नेटिक कण होंगे एक दूसरे से टकराएंगे और वह करंट को एब्जॉर्ब करेंगे। अगर इसमें हम करंट फ्लो करते हैं और इसके अंदर एक धातु की एक हम छड़ रखते हैं तो यहाँ पर पूरा ये मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। अब यहाँ पर अब ये बताऊं आपको कि coil को सर्किट में use kyu kiya jata hai. ये तो बता दें कि coil इस तरीके से बनती है और इस तरीके से उसमें मैग्नेटिक फील्ड वगैरह जनरेट होता है। अब यहाँ पर एक चीज़ और समझने वाली बात है, coil जो है करंट को बढ़ने और कम होने से रोकता है।
यहाँ पर जब यहाँ से करंट फ्लो होता है, यहाँ तक पहुँचता है, तो यहाँ पर जो इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा तो वो करंट को मतलब स्टेबलाइज करके उतना ही वहाँ पर भेजेगा जितना वहाँ पर सर्किट को ज़रूरत है। आपको एक चीज़ बता दूँ, जो एसी लाइट हमारी घर पे आती है वो जो है फ्लक्चुएट रहती है, मतलब उसकी frequency up down up down up down होती है। अब यहाँ पर देखिए, जब एसी से हमारे सर्किट में डीसी बना और डीसी जब हमारे किसी भी सर्किट को, एक छोटा सा मैं आपको और एग्जांपल मैं दे देता हूँ, एक एमसीपीसीबी को ले लेता हूँ उदाहरण के लिए। इस सर्किट को मान लीजिए ये सर्किट है, ये सर्किट 100 वोल्ट डीसी से चलता है, ठीक है, 100 वोल्ट डीसी से यह चलता है। जब यहाँ पर जो इसमें ड्राइवर यूज होता है, ये वाला ये वाला ड्राइवर यूज होता है, ये सेक्शन पूरा एसी से डीसी करेगा, मतलब यहाँ पर जो रेक्टिफायर वगैरह यूज इसके यहाँ पर रहता है तो एसी से डीसी करेगा। देखिए एसी से डीसी तो कर दिया, उसके बाद भी लाइट में जो है थोड़ा सा frequency up down up down रहती है। अब यहाँ से जब करंट निकलता है हमारा डीसी, तो यहाँ पर अगर हम coil को निकालकर एक सिंपल वायर लगा लेते हैं तो वहाँ पर करंट जो है अप डाउन अप डाउन जब करता है तो इस एमसीपीसीबी को वह ख़राब कर सकता है। यहाँ पर करंट और वोल्टेज का जो कन्फ्यूजन है वो आपको लास्ट में क्लियर कर दूंगा। फिलहाल आप ये ध्यान दीजिए कि मैं यहाँ पर करंट की बात कर रहा हूँ, वोल्टेज की बिल्कुल भी बात नहीं हो रही है, ये आपको मैं थोड़ा सा आगे वीडियो में क्लियर कर दूंगा। अब यहाँ से हमारा एसी इनपुट हुआ और रेक्टिफायर वगैरह के द्वारा पूरा रेजिस्टेंस और यहाँ पर जो जो भी हमारे कंपोनेंट कैपेसिटर वगैरह लगे इसके फिल्टर हो गए, डीसी बना और डीसी से डायरेक्ट यहाँ पर आ गया। अभी यहाँ पर हमने इसको हटा के इसमें डायरेक्ट हमने ये सीरीज में लगा रहता है, इसको हटा के सिंपल वायर डाल दी है। तो एसी आपको बताया था अप डाउन अप डाउन रहता है, ये आपको दिखेगा नहीं। आप एसी की फ्रीक्वेंसी देखें तो अप डाउन अप डाउन होते रहता है। अब यहाँ तक जब ये डीसी बन के हमारा इस सर्किट को जाएगा, कभी एसी में करंट ज़्यादा मात्रा में आया तो ये आपका ख़राब हो सकता है। अगर इसमें coil लगा रहता है तो coil में क्या होता है, देखिए मान लीजिए coil लगा रहता है ये वाला, इस coil को मान लीजिए जब यहाँ से आपका पूरा सर्किट से एसी टू डीसी बन के आ गया तो यहाँ से अब यहाँ तक पहुँचने में अंदर मैग्नेटिक फील्ड तैयार हुआ। ये आ, अपने हिसाब से देखिए ये करंट को ये करंट को एब्जॉर्ब करेगा और उतना वही करंट देगा जितना सर्किट को ज़रूरत है।
एक दूसरी भाषा में कहें तो coil करंट को एब्जॉर्ब करने का काम करता है। जैसे कैपेसिटर वोल्टेज को एब्जॉर्ब करके उतना ही वोल्टेज सर्किट को देता है जितना सर्किट को वोल्टेज की ज़रूरत होती है, तो कैपेसिटर उतना ही वोल्ट आगे को देता है। लेकिन coil जस्ट उल्टा इसका काम करती है, ये करंट को एब्जॉर्ब करने का काम करती है। यानी कि इलेक्ट्रिसिटी में जो फ्लक्चुएशन रहता है, pulse up down up down रहती है, उसको मेंटेन करता है ये। मतलब आपका जब coil आप लगा लेते हैं तो उसके बाद जो भी इसमें आपके इलेक्ट्रिसिटी में जो फ्लक्चुएशन रहता है तो इसके अंदर एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है जो इलेक्ट्रिसिटी को यानी कि सॉरी करंट को बिल्कुल मेंटेन करके उतना ही करंट भेजता है जितना सर्किट को करंट की ज़रूरत रहती है। आपको और सिंपल भाषा में समझाऊं तो coil ka kaam करंट का बढ़ना और घटना जो हमारा होता है उसको रोकता है, उतना ही करंट आगे देता है जितना करंट की ज़रूरत सर्किट को होती है। ये फ्रिक्वेंसी को मेंटेन करने का काम करता है और जो हमारे pulse up down up down up down वगैरह रहते हैं उसको भी मेंटेन करता है, यानी कि स्टेबलाइज यह करता है। सर्किट में जब coil लगी रहती है उसका जो सबसे बड़ा बेनिफिट यही होता है कि जब करंट अगर चेंज होना चाहता है तो उसे coil चेंज नहीं होने देती है। coil का सबसे बड़ा काम यही होता है कि करंट को यह अपने अंदर स्टोर कर लेता है और इसके जो अंदर मैग्नेटिक फील्ड रहता है उसके अंदर करंट स्टोर रहता है और उतना ही आगे वह भेजता है जितना सर्किट को ज़रूरत रहती है। यानी कि हम कह सकते हैं कि यह एक करंट स्टोरेज का काम करता है। यहाँ पर एक coil आपको दिखाता हूँ। देखिए ये जो coil आप देखिएगा ये coil है। coil हमेशा आपको बताया था मैं सीरीज में लगता है। आपने अगर इस वीडियो को ध्यान से देखा होगा और समझने की कोशिश की होगी तो आपको ज़रूर, बिल्कुल मैं गारंटी देता हूँ आपको कुछ ना कुछ सीखने के लिए ज़रूर मिला होगा। अब यहाँ पर देखिए बहुत सारी coil होती है, सभी का एक ही काम होता है। अब कुछ coil फ्रिक्वेंसी के लिए भी यूज होती है, जैसे आप रेडियो में देखते होंगे, जैसा कि यहाँ पर भी आपको दिखा देता हूँ। ये जो कार्ड है इसमें जो coil लगी है ये फ्रीक्वेंसी का काम करती है। यहाँ पर इसके लिए फ्रीक्वेंसी के लिए भी यहाँ पर लगाई गई है। कुछ coil बूस्ट का भी काम करती है। बूस्ट coil भी जिन जिन्हें हम कहते हैं, जो कि पावर बैंक वगैरह में मॉड्यूल में देखने के लिए मिलती है। जैसे कि आपको एक पावर बैंक का मॉड्यूल मैं दिखाता हूँ। ये पावर बैंक का मॉड्यूल है। यहाँ पर देखिए ये coil है, ये बूस्ट के भी रूप में काम करती है, मतलब एम्पियर बढ़ाने का भी काम करती है। तो बहुत सारे काम कॉइल्स के होते हैं, जो मेन काम रहता है बिल्कुल यही होता है कि वह फ्रीक्वेंसी को मेंटेन करती है, यानी कि करंट को मेंटेन करती है। जैसे कि करंट अगर सर्किट में ज़्यादा घुसेगा तो coil उसको एब्जॉर्ब करके उतना ही करंट आगे भेजेगी जितना उसको ज़रूरत है। अब एक और छोटा सा मैं आपको डीटीएच का किट ले लेता हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ जस्ट यहाँ पर coil लगी रहती है, जस्ट यहाँ से हमारा सर्किट जो स्टार्ट हो रहता है, देखिए प्राइमरी सेक्शन ये है। प्राइमरी सेक्शन में रेक्टिफायर के जस्ट बाद में coil लगी रहती है। अब यहाँ पर ये coil क्या काम करती है, अगर इस coil को आप हटा देंगे तो टीवी स्क्रीन पे लाइन जैसी नज़र आएंगी। तो यही काम coil का रहता है। जो करंट यहाँ से पास होगा तो coil उसको करंट को एब्जॉर्ब करके उतना ही करंट आगे देगी जितना सर्किट को ज़रूरत है। अब यहाँ पर देखिए करंट और वोल्टेज में कितना अंतर है ये मैं बता देता हूँ। अब यहाँ पर आप लोग कह रहे होंगे यार एक कैपेसिटर भी होता है जो स्टोर का काम करता है, तो बिल्कुल आप सही सोच रहे हैं, बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे जैसा कि ये कैपेसिटर है और चलिए ये coil है, दो चीज़ हैं, दोनों का काम स्टोरेज करना है, लेकिन इसका काम वोल्टेज स्टोरेज करना है और इसका काम करंट को स्टोर करना है। सर्किट में देखिए, अगर हम किसी भी सर्किट में अगर कैपेसिटर यूज़ नहीं करते हैं तो वहाँ पर सर्किट में सर्किट कोई भी प्रॉपरली वर्क नहीं करता है, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल रेक्टिफायर के बाद में जो कंपोनेंट लगा होता है बिल्कुल यही रहता है। ये वोल्टेज को स्टोर करता है अपने अंदर, जितना वोल्टेज हमारा आगे सर्किट डिमांड करता है यानी सर्किट को ज़रूरत रहती है वो कैपेसिटर उसकी आपूर्ति करता है। कभी हमारे सर्किट में अगर कम वोल्टेज आती है तो कैपेसिटर उसकी आपूर्ति करता है। तो मान लिया जाए किसी भी सर्किट को 100 वोल्ट की ज़रूरत है, मान लिया जाए 100 वोल्ट की ज़रूरत है, तो कैपेसिटर अपने अंदर और रेक्टिफायर से जो भी करंट आएगा उसको अपने अंदर स्टोर कर लेगा और सर्किट को सिर्फ 100 वोल्ट ही देगा। अब रेक्टिफायर से करंट अगर कम आ गया, आ गया कम या ज़्यादा आ गया तो कैपेसिटर को स्टोर कर लेगा और सर्किट को उतना ही देगा, कम आने पर भी उतना ही देगा, ज़्यादा आने पर भी उतना ही देगा, तो आपूर्ति उसकी कैपेसिटर करता है। यहाँ पर वोल्टेज की बात हो रही थी तो कैपेसिटर वोल्टेज को स्टोर करता है। वहीं पर अगर करंट के स्टोर की बात आई तो करंट स्टोर क्या करता है, coil. तो उस जो है सर्किट को करंट उतना ही देगा जितना उसकी रिक्वायरमेंट होगी। ज़्यादा करंट अगर coil से होते हुए आ गया तो coil उसको एब्जॉर्ब कर लेगी और उतना ही आगे पास करेगी जितना करंट उसको ज़रूरत है। जो इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड पूरा बनता है उसको एब्जॉर्ब करता है उसको। अगर एकाएक कभी करंट अगर कम भी हो गया तो यह उसकी आपूर्ति करेगा सर्किट को। मान लिया जाए सर्किट को आ, जितना करंट की ज़रूरत है अगर वो कम हो जाए तो ये अपने अंदर से जो स्टोरेज करंट होगा उसको सर्किट को देगा, लेकिन सर्किट को पूरा पूरा चलाने का काम यह करेगा। अगर coil की जगह आप सिंपल कोई भी वायर यूज़ करते हैं, अगर coil आपके पास coil नहीं है उसकी जगह आप जंपर मार के किसी भी वायर को लगा लेते हैं तो आपका जो है सर्किट प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा। वर्क करेगा लेकिन वहाँ पर उतना परफॉर्मेंस नहीं देगा जितना coil को लगाने के बाद परफॉर्मेंस आपको मिलता है। तो यहाँ पर एक बात का आप ध्यान रखिएगा, ये करंट को स्टोरेज करने का काम करता है और कैपेसिटर वोल्टेज को स्टोरेज करने का काम करता है। जैसा आ, हमारी जो थ्योरी coil में यूज होती है वही हमारी ट्रांसफार्मर में भी यूज होती है। देखिए ट्रांसफार्मर की भी बात आपको बता दूं, सिंपल है। देखिए जो coil में हमारी मैग्नेटिक फील्ड वाली थ्योरी लगती है वही ट्रांसफार्मर में भी बिल्कुल वैसा ही आपको देखने को मिलेगा। ये ट्रांसफार्मर का आप मान के चलिए ट्रांसफार्मर नहीं है, ये दो coil हैं, तो ट्रांसफार्मर की भी बिल्कुल ऐसी ही एक डायग्राम की बात करें तो ऐसा ही होता है। यहाँ से हम लोग एसी इनपुट करते हैं तो इन दोनों सिरों से हमारा एसी निकलेगा। अब ट्रांसफार्मर भी के भी बहुत सारे टाइप होते हैं, स्टेप अप, स्टेप डाउन। तो यहाँ पर सिर्फ आपको मैं ट्रांसफार्मर की एक सिंपल परिभाषा बता देता हूँ। तो यहाँ से ये, यहाँ से हमने एसी इनपुट कर लिया इन दोनों वायर से, तो यहाँ से हमारा बिल्कुल एसी स्टेप डाउन अगर आप इसको मानते हैं तो स्टेप डाउन यहाँ से होके निकलेगा। 220 वोल्ट घुसा और 12 वोल्ट निकल के बाहर को आ गया। अब, अब आप कहेंगे ये तो इसके, इससे बिल्कुल कनेक्ट नहीं है, तो इन दोनों सिरों से हमने कैसे 12 वोल्ट ले लिया एसी, कनेक्टेड तो एक दूसरे से है नहीं। अब बीच में जो है एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, इसके बीच में एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, यहाँ से यहाँ लाइट को ट्रांसफ़र करने का यह काम करता है। ऐसा आपको इंडक्शन कुकटॉप में भी देखने को मिल जाएगा। आ, आपने देखा होगा कि इंडक्शन में जब भी कोई, जब भी कोई मेटेलिक चीज़ हम रखते हैं तो वह हीट हो जाती है, गर्म हो जाती है। जब आप हाथ रखते हैं तो नहीं होता है। वैसा ही, वैसा ही आपको बहुत सारी डिवाइस में देखने को मिलता है, जैसे कि आजकल वाईफाई में भी फ्रीक्वेंसी ट्रांसफ़र के लिए use kyu kiya jata hai. बहुत सारी डिवाइस में आजकल ये टेक्निक उपयोग में आ रही है। तो ट्रांसफार्मर का बिल्कुल यही सिंपल एक सिद्धांत है। इसके बीच में एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, यहाँ से ट्रांसफ़र होता है, तो यहाँ जितने भी coil के जो फेरे होंगे, राउंड होंगे, उस हिसाब से वो स्टेप डाउन करके देगा। अब इसमें भी एक पूरी थ्योरी चलती है, ये नहीं कि हमने कितने भी फेरे डाल दिए, जितना उसको स्टेप डाउन करके करंट देना है उतने उस हिसाब से फेरे और राउंड उसमें पड़ेंगे, और उसका भी गेज वगैरह पूरा एक सिस्टम होता है। तो ये ट्रांसफार्मर की थ्योरी होती है। तो इसमें भी वही सिद्धांत काम करता है, मैग्नेटिक फील्ड वाला सिद्धांत काम करता है। ऐसा, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि लाइट में जो इलेक्ट्रिसिटी हमारे घर पे आती है उसमें मैग्नेटिक फील्ड पूरा होता है, और उसी को हम कुंडली के रूप में बना देते हैं तो बीच में और ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड बन के तैयार हो जाता है और उस करंट को वह एब्जॉर्ब कर लेता है। सिंपल वायर में उतना नहीं करेगा, अगर इसको उसको बिल्कुल जस्ट हमने कुंडली के रूप में दे दिया तो बिल्कुल इतने पास पास में आ गया। तो और बीच में एक धातु की छड़, आपको ये देखिए बीच में एक धातु की छड़ होती है, ये देखिएगा आपको देख रहे होंगे ये। तो इसमें अगर हम चुंबक लगाते हैं तो ये बिल्कुल चिपक जाएगा, एक धातु की छड़ होती है। तो इस धातु की छड़ में हमारा पूरा मैग्नेटिक फील्ड मतलब पूरा मैग्नेटिक करंट स्टोरेज हो जाता है और वह सर्किट को बिल्कुल वैसे ही करंट प्रदान करता है जितना सर्किट को ज़रूरत होती है। ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया और इतनी लंबी वीडियो खींचने का मेरा यही मकसद था कि आपको इस वीडियो में अच्छी तरीके से समझाने का। और कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कीजिए, मैं दूसरी वीडियो बनाऊंगा, तीसरी वीडियो बनाऊंगा। मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कर देना, शेयर करना, लाइक तो बनता है बनता है यार, और शेयर तो कर ही देना ताकि और लोगों को भी सीखने के लिए मिल जाए। और इसमें कोई गलती हुई है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय।